SPT News को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें नमश्कार SPT News पर आप देख रहे हैं रहासान की बड़ी खबरे बड़ी खबरों में सबसे पहले हैं टेक्निशिन और डॉक्टरों के बीच हुई मार्पीट को लेकर जयपुर के सवाई मान सिंग अस्पताल में लेब टेक्निशिन और डॉक्टरों के बीच हुई मार्पीट के मामले में कारवाही नहीं होने पर आज प्रदेश भर की लेब टेक्निशिनों ने कारे भहिशकार का फैसला किया है रैसान लेबरेटरी टेक्निशिन करमच्वारी संक्य प्रदेशा ध्यक्ष जितेंडर सिंग और मीडिया प्रभारी संतोष शर्मा ने बताय कि प्रिशासन द्वारा मामले में उचित कारवाही नहीं होने पर आज सभी टेक्निशिनों ने कारे भहिशकार का फैसला किया है और अगली खबर कोटा रेलवे की रेलवे हर जुला मुख्याले तक मिशन बैक होम के तैद रेल गाडियों का संच्वालन करने के लिए तयार है रेल और वानी जे अवम उद्योग मंत्री देश भर के जुला कलेक्टरों से फसे हुए श्रमिकों और उनके गंतव्यों की सूची तयार करने और उसे राजे नोडल अधिकारी के माध्यम से रेलवे में आवेदन करने के लिए कह चुके हैं भारते रेल एक दिन में लगभग तीन सो श्रमिक स्पेशल गाडियां चुलाने में सक्षम हैं लेकिन वर्तमान में इसका आधे से भी कम उप्योग किया जा रहा है अब तक ट्रेनों से पंदर लाग से अधिक प्रवासियों को पहले ही रेलवे द्वारा उनके ग्रह राज्यों तक पहुंचाया जा चुका है इधर कोविड-19 में फसी मेडिकल शिक्षा कोरोना ने हर वेवस्था को भीतर तक प्रभावित किया है तो मेडिकल शिक्षा इससे कैसे अच्छूता रह सकता है साल 2017 से PG करने वाले परिक्षार्थियों का शिक्षन का आलप पूर्ण हो चुका है लेकिन अब तक इनकी तृत्य वर्ष PG की परिक्षाएं नहीं हुई है जबकि अब तक तो हर वर्ष परिक्षाएं पूरी हो जाती है और नया बैच आ जाता है लेकिन इस बार ठप होने के बीच उरास्थान पर्याटन विकास निगम शराब की दुकान खोलेगा। मजुदा हालात के बीच खुद को खड़ा करने के लिए निगम ने अभी शुरुआत करने का फैसला किया है। आटे डीसी राजे में फिलहाल बारा शेहरों में पंदरा जगा शराब के दुकाने शुरू कर रहा है जो खुद के होटल परिसर में होंगी। और अब CBSE की परिक्षाओं उपर CBSE ने बकाया परिक्षाओं का टाइम टेबल जारी कर दिया है। एक जुलाई को बारवी का होम साइन्स का पेपर होगा जबके दिल्ली रिजन में दस्वी का समाजिक विज्ञान का पेपर होगा। परिक्षाओं होने के बाद स्टुडेंट्स की निगाहें रिजल्ट पर रहेंगी। कोरोना वारस संक्रमन और लोगडाउन की चलते सीबियसी ने 19 मार्च को दस्वी और बार्वी की परिक्षाएं सगित कर दी थी। कोरोना संक्रमन से करीब दो माह से संगश कर रहे भरतपूर के लिए सुमवा रात को अच्छी ख़बर आई। नयमापदन के तहट भरतपूर रेट जोन से बाहर हो गया है। CMCHO डॉक्टर कप्तान सिंग ने बताया कि भरतपूर अब ग्रीन जोन की तरफ बढ़ रहा है। उन्होंने रेट जोन से बाहर आने पर मेडिकल समीत अन्य सभी विभागों का आभार जताया। जिले में कुल 128 कोरोना पॉजिटिव केस आ चुके हैं इसमें अकेले बयाना से 100 केस आये थे। इधर अजमेर में COVID-19 में लगाताद ड्यूटी और डोटेशन नहीं होने को लेकर बातचीत करने गए शिक्षक संग सियाराम के शिक्षकों और पदादिकारियों और CDEO में टक्राव हो गया। शिक्षक नेताओं की तक्राव से नाराज होका CDEO ने सिविल लाइन स्थाने में मामना दर्च करा दिया। इदर उद्यपूर में खुद की जान जोखी में डाल कर दूसरों के लिए सुरक्षा कवच बनने वाले चिक्षकर में अब खुद ही कोरोना का शिकार होते जा रहे हैं। अब तक MB हॉस्पिटल में एक चिक्षक सहीद 11 नर्स संक्रमित हो चुके हैं। वहीं एक अन्य निजी हॉस्पिटल का मेल नर्स भी पॉजिटिव आया है। इसे लेकर R&T Medical College ने भी कई नियम निकाल कर बचाव का परचा भी तयार कर लिया है। और अब ख़बर भारतिया रेल को लेकर। भारतिया रेल ने एक मई से लेकर अब तक 14-14 श्रामिक स्पेशल ट्रेने चलाई है। उनमें से अधिकतर ने गुजरात और महरास्टर से प्रस्थान किया है। रेलवे ने ये जानकारी देते हुए सोमार को बताया कि 162 ट्रेने अभी रास्ते में हैं और 1252 ट्रेन अपने गंतावशे पर पहुँच चुकी है। रेलवे ने कहा कि लगभग 116 ट्रेने और चलाई जाने की प्रक्रिया में है। रेल्वे ने एक मई से अब तक लगभग साड़े अठारा लाग प्रवास्नियों को उनके घर तक पहुचवाया है। प्रापत आंकडों के अनुसार 496 ट्रेन गुजर्वास से चलाई गई और 17 और ट्रेने चलाई जाने की प्रग्रिया में हैं। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SPT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।